आंकड़ों के लिहाज से पूरी की पूरी एनालिसिस हो गई है, लेकिन मोमेंटम मजबूत है, इसमें कोई दो राय नहीं और काफ़ी संभव है कि बाजार अगर थोड़े से डिप्स दिखाता है तो वहां पर एक फ्रेश जो नए एंट्री करने के लिए तैयार बैठे हैं वो शायद बाजार में वहां पर कूदेंगे और उस मौके के इंतजार में भी हैं। लेकिन बाजार में आज आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए, अब इसको जरा समझते हैं विस्तार से। हमारे दो एक्सपर्ट जुड़ गए हैं, किरण जानी और अक्षय भागवत। किरण जी और अक्षय जी, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, स्वागत है ET Now Swadesh पर। अक्षय, शुरुआत आपके साथ करेंगे। अब लगातार तेजी बाजार में हुई है, 24,800 के ऊपर की कल, कल हमने क्लोजिंग देखी है। हालांकि कल रेंज एक सीमित रही। आज भी गिफ्ट निफ्टी जो संकेत दे रहा है वो थोड़ी सी सुस्त शुरुआत के ही संकेत दे रहा है, क्योंकि ग्लोबल क्यूज थोड़े से कमजोर हैं अक्षय हमारे लिए। आप ये बताइए कि आज बाजार की रेंज आप क्या देख रहे हैं और किस स्तर पर अगर निफ्टी आता है तो री एंट्री का मौका बनेगा आपके हिसाब से?
जी गुड मॉर्निंग अभिषेक। तो देखिए बाजार का व्यू तो पॉजिटिव है, बस फेड का इवेंट है तो आज शाम को सबकी नजर रहेगी कि जेरोम पवेल क्या क्या संकेत देंगे आगे market के डायरेक्शन के लिए। तो ये बहुत ही एक अहम इवेंट है market के लिए। तो उसके चलते आप देखिए कल वीकली एक्सपायरी थी निफ्टी की, फिर भी काफी सुस्ती थी ट्रेडिंग में। आज भी अगर आप देखें तो शायद वॉल्यूम्स कम रहे और last day of the week भी है, तो एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग होने के संकेत है। पर एक पॉजिटिव है कि गए चार दिन में बाजार एक तरफा चल रहा है। हालांकि आप डे ट्रेडिंग में देखें ज्यादा कुछ मोमेंटम नहीं है बाजार में, बट ओवरऑल अगर आप देखें तो धीमी गति से बेबी स्टेप्स लेके पच्चीस हजार की ओर जा रहा है। तो पच्चीस हजार, पच्चीस हजार पचास ये ओवरऑल एक टारगेट एरिया जो ऑल टाइम हाई के आसपास है वो बनता हुआ दिख रहा है। अगर आप आज सपोर्ट की बात करें कि हल्की सी डिप आए तो कहाँ हमें बाय करना है, तो सपोर्ट है चौबीस हजार छह सौ पचास से छह सौ अस्सी। बाई चांस अगर ये लेवल दिख जाए डे ट्रेडिंग में, बहुत मुश्किल है दिखना है, बट अगर दिख जाए तो बहुत ही अच्छे लेवल रहेंगे री एंट्री करने के लिए। तो काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है वो निफ्टी के लिए। और ऊपरी स्तर में अगर बाजार चलता है तो जैसे मैंने कहा पच्चीस हजार पचास एक रेजिस्टेंस रहेगा जहां पे काफी कॉल राइटिंग के बेट्स है। तो ओवरऑल एक पॉजिटिव व्यू है market में, बाय ऑन डिप्स वाली रणनीति रखे, पर आज का दिन शायद थोड़ा सुस्त रहे, रेंज बाउंड रहे, ये मेरा ओवरऑल एंटिसिपेशन है।
बाय और डिप्स की रणनीति आपको बनानी चाहिए, लेकिन ऑल इन ऑल सुस्त दिन रह सकता है भारतीय बाजारों के लिए। किरण, आपसे स्टॉक स्पेसिफिक आइडियाज लेना चाहूंगी। इंडेक्स की तो हमने बात कर ली, कौन से stocks आज आप ट्रेड के लिए रेकमेंड करना चाहेंगे?
Very good morning everyone. So overall अगर हम स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो कहीं ना कहीं सीमेंट सेक्टर हमें काफी अच्छा लग रहा है। हमने ट्यूसडे के सेशन में भी सीमेंट सेक्टर के ऊपर आपके साथ बात की थी, वहां पे ग्रासिम हमने रिकमेंड किया था। अब आज हमें जो सीमेंट सेक्टर अच्छा लग रहा है वो ACC है। अब ACC का ओवरऑल आप चार्ट देखोगे तो नो डाउट उसने अभी सभी इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस को ब्रेक कर दिया है, इवन 200 दिन की मूविंग एवरेज के भी नीचे ट्रेड कर रहा है। लेकिन डेली चार्ट के ऊपर और इंट्राडे चार्ट्स के ऊपर आप देखोगे तो वहां पे एक बुलिश हिडन डाइवर्जेंस बना हुआ है। साथ ही साथ कल के सत्र में हमने देखा है कि काफी अच्छी तरह से उसने लोअर लेवल पर रिकवर करके तीन दिन के हाई के ऊपर क्लोजिंग दिया है। सो ओवरऑल रिवर्सल पैटर्न है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल है।
2340 के आसपास की क्लोजिंग है ACC की, हम लॉन्ग करके जाएंगे, ऊपर में 2400 तक के हमारे टारगेट रहेंगे एंड 2300 के हमारे स्टॉप लॉस रहेंगे। तो ACC looks good at current market price. दूसरा जो स्टॉक हमें अच्छा लग रहा है वो Bajaj Finserv है। Bajaj Finserv और बजाज फाइनेंस इवन दोनों स्टॉक हम अंडर परफॉर्मेंस के अंदर है, लेकिन कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि पिछले 2-3 दिन से स्टॉक में नीचे के लेवल से अच्छी रिकवरी आई है और इस रिकवरी के चलते हुए stocks ने अपने सभी इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस के ऊपर क्लोजिंग भी दिया है। कल के सत्र में एक दोजी कैंडलस्टिक्स पैटर्न, लेकिन दोनों, दो दिन के हाई के ऊपर बंद हुई है। मोमेंटम इंडिकेटर भी बुलिश जोन में अप्रोच कर रहा है, तो 1620 के आसपास की क्लोजिंग हम लॉन्ग करके जाएंगे। 1660 का हमारा टारगेट रहेगा एंड 1599 एज अ स्टॉप लॉस हम मेंटेन करेंगे। सो ACC एंड Bajaj Finserv दो हमारे आज के पिक रहेंगे।
Bajaj Finserv है, इसके लिए टारगेट होगा सोलह सौ साठ रुपए का, स्टॉप लॉस लगा के चलना है पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए का। किरण जी, आपने एक रुपए क्यों छोड़ दिया ये?
जनरली टारगेट और स्टॉप लॉस के अंदर rounding figures getting most important. बहुत सारे लोगों ने सोलह सौ रुपए का स्टॉप लॉस रखा होगा, तो जनरली market उसी लेवल के आसपास से घूमता है, तो वी फॉलो दिस वे कि भाई अगर स्टॉप लॉस देना है तो राउंड फिगर के नीचे देंगे और टारगेट लेना है तो राउंड फिगर के एक रुपया ऊपर लेंगे।
हमने लगा कि नहीं, कुछ कैलकुलेशन के हिसाब से उसी पे आके बैठ रहा है आपका ये आंकड़े। ठीक है, पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए का स्टॉप लॉस और टारगेट सोलह सौ साठ रुपए का Bajaj Finserv के लिए। और ACC पर खरीदारी की राय है किरण की और टारगेट है चौबीस सौ रुपए का, स्टॉप लॉस तेईस सौ रुपए का, बिल्कुल राउंड फिगर में टारगेट और स्टॉप लॉसेज ACC के लिए। और हम देख रहे हैं कि सीमेंट काउंटर्स में कल अच्छा मोमेंटम था। आ, कल हमने ग्रासी में अच्छी तेजी देखी, अल्ट्राटेक का शेयर भी चल रहा था, आज खैर अंबुजा भी फोकस में रहेगा, आज ब्लॉक डील की वहां पर खबर है। तो सीमेंट में मोमेंटम भी है। और सीमेंट में आप एक और चीज़ नोटिस करके चलिएगा कि मानसून बड़ा क्रूशियल होता है, वहां पर जो कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी होती है वो बड़ी थम सी जाती है, तो क्यू वन कमज़ोर रहता है, उसके बाद बाइंग लौटती है। तो सीमेंट के साथ साथ होम इंप्रूवमेंट वाला जो सेगमेंट होता है ना, होम इंप्रूवमेंट पेंट वाला, ये भी सेगमेंट धीरे धीरे बजिंग होता है मानसून बीतने के साथ साथ। मानसून अब ऑलमोस्ट मतलब अपने लास्ट स्टेज में है, तो आपको ये इस तरह के शेयर ना अब अपने एक्सपर्ट्स के रडार पर दिखाई देंगे ट्रेड के लिहाज से। तो ये दो शेयर हो गए किरण जी की तरफ से। अक्षय जी, आ, आपके रडार पर आज कौन से शेयर हैं, आप क्या ट्रेड करने की सलाह दे रहे हैं?
तो दो शेयर जो आज रिकमेंड करने जा रहा हूँ, पहला है Bharat Forge. तो प्राइस एक्शन देखे तो 1540 1550 के स्तर पे काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बेस बनता हुआ दिख रहा है Bharat Forge में। एक ट्रेडिशनली गए दो तीन महीने में यही एक सपोर्ट बेस है जहां से बार बार ये स्टॉक उछलने का पैटर्न दिखा रहा है, तो एक वापस वही पैटर्न आपको देखने को मिलेगा और स्टॉक 1700 पार कर जाएगा, ये मेरा ओवरऑल मानना है। लॉन्ग एडिशन हो रहा है डेरिवेटिव सेगमेंट में, तो Bharat Forge Buy करे, 1654 आपका पहला टारगेट बनेगा, दूसरा टारगेट 1672 रहेगा और ये ट्रेड में 1582 ये आपका स्टॉप लॉस बनेगा। दूसरा ट्रेड है Bharti Airtel. तो टेलीकम्युनिकेशन स्पेस में ओवरऑल आप देखें तो काफी अच्छी सेक्टोरल लॉन्ग एडिशंस होते हुए दिख रहे हैं डेरिवेटिव्स market में। और Bharti Airtel सबसे टॉप पिक है यहाँ पे, जो एक काफी लंबे दौर से कंसोलिडेशन में चल रहा है और एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट की तैयारी में है। एक ब्रेकआउट में प्रीएम्प्ट कर रहा हूँ जो करीबन 1510 के ऊपर है, तो करंट रेट पे आपको Bharti Airtel बाय करना है फॉर टारगेट ऑफ 1521 और 1537। स्टॉप लॉस आपका बनेगा 1462 का।
ठीक है, भारत और भारती दो शेयर हैं, bharat forge है, टारगेट होगा इसके लिए सोलह सौ चौवन रुपये और सोलह सौ बहत्तर रुपये का, स्टॉप लॉस पंद्रह सौ बयासी रुपये का। और Bharti Airtel होगा टारगेट इसलिए पंद्रह सौ इक्कीस रुपये का और पंद्रह सौ सैंतीस रुपये का। दो शेयर यानी कि चार के चार बाई कॉल्स। कोई थकान नहीं है बाजार में, मोमेंटम भी लूज नहीं हो रहा है। अगर प्रॉफिट टेकिंग आती है अगर थोड़ी सी, आप पच्चीस हज़ार के आसपास इस रेंज में थोड़ी सी कर भी लीजिएगा अगर आपको हो रहा हो तो, लेकिन फिर से आपके लिए लोअर लेवल पर री एंट्री का मौका मिलेगा। ये भी पुख्ता हो रही है। ये जो कॉल आ रही है तेजी के ना, यह इससे मोमेंटम भी बाजार का चेक होता है कि किस साइड की कॉल ज़्यादा आ रही है। तो चार की चार तेजी के सौदे हमारे एक्सपर्ट्स की तरफ से। लेकिन
रियल एस्टेट सेक्टर से मैक्रोटेक डेवलपर्स की तो बात की, लेकिन उसके अलावा सिटी की रिपोर्ट में दो और stocks पर बिकवाली की राय है। एक है DLF, बिकवाली की राय है अब उन, लेकिन Target Price बढ़ाया है। उनका मानना है कि वैल्यूएशंस काफ़ी एक्सपेंसिव है, जिसके चलते बिकवाली की राय दी है, लेकिन डिमांड एनवायरनमेंट अभी भी काफ़ी अच्छी है, कैश फ्लो काफ़ी अच्छे रह सकते हैं, जिसके चलते उन्होंने Target Price बढ़ाया है। इसी के साथ शोभा पर भी उन्होंने बिकवाली की राय दी है। कॉर्पोरेट ऑपरेशनल ट्रेंड्स के चलते उन्होंने Target Price बढ़ाकर अब सोलह सौ रुपये प्रति शेयर का दे दिया है। अक्षय, क्या राय बनेगी इन दोनों ही stocks पर जहां पर बिकवाली की राय है, DLF और शोभा? टेक्निकल्स पर क्या चार्ट्स दिखा रहे हैं?
तो DLF का प्राइस स्ट्रक्चर काफी मजबूत है। आप गए तीन महीने का प्राइस एक्शन देखें तो बार-बार कहीं ना कहीं 800, 820 के स्तर से अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल रहा है DLF में। अगर रिसेंट प्राइस एक्शन भी देखें तो फिलहाल एक bullish flag and pole formation बना था, तो आज रिपोर्ट के बाद कैसा खुलता है और क्या रिएक्शन रहेगा वो इंपॉर्टेंट रहेगा, but broader price structure strong होने के चलते मैं कहूंगा हल्की सी डिप भी मिलती है आपको DLF में तो भी आपको बाय करके चलना है। और थोड़ा पोजिशनल टारगेट है करीबन 920 950 का, तो मैं मान के चल रहा हूं कि 950 तक आपको ये स्टॉक एक डेढ़ महीने के अंदर मिल सकता है। तो DLF में मैं बाय करने की राय रखूंगा, 800 का सपोर्ट है और ओवरऑल 950 का एक टारगेट एरिया है। sobha developers की बात करें तो यहाँ पे एक नेगेटिव प्राइस स्ट्रक्चर है, तो यहाँ पे बाय करने की राय नहीं रहेगी। एक नेगेटिव प्राइस स्ट्रक्चर है, गए कुछ ट्रेडिंग सेशन तो सेशन में 1690 के आसपास ट्रेड हो रहा है और थोड़ा सा आज रिस्क लग रहा है कि शायद गैप डाउन खुले और स्टॉक में थोड़ी सी बिकवाली का दबाव बन, बन के चले, तो 1450 या 1400 तक डाउनसाइड ओवरऑल आपको देखने को मिल सकता है। तो आप DLF बाय करें और शोभा को अवॉइड करें, ये मेरी राय रहेगी रियल एस्टेट पैक में।
ठीक है, DLF बाय की।